मेरी सभी यूट्यूब फैमिली को दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। हाय एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल GrahanyGarden ब्लॉग्स में। और दोस्तों, दीपावली आई है और दीपावली में अगर कुछ मीठा ना बने ऐसा हो ही नहीं सकता है, क्योंकि उसके बिना तो हमारी दीपावली अधूरी ही रहती है। क्योंकि दीपावली की जो तैयारी हमारी होती है, एक महीना पहले से ही हम लोग तैयारी करते हैं और लास्ट में बनती है हमारी मिठाइयाँ। सो आज मैं आप लोगों को ऐसे ही एक दीपावली के लिए मिठाई मैंने किस प्रकार से बनाई है आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, सारी प्रोसेस मैंने इस वीडियो में शेयर की है। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने लिया है एक डिब्बा और डिब्बे में है हमारे जो मिठाई बनने वाली है, या फिर कहिए मीठा या फिर gulab jamun. तो आज हम लोग वाकई में gulab jamun ही बनाने वाले हैं। और ये है अभी नई पैकिंग आई है। पहले जब भी हम लोग gulab jamun का पैकेट लाते थे तो हमें आइडिया नहीं होता था, क्योंकि ये खुला होता था, लेकिन अभी ये पैकिंग वाला आया है। दीपावली में दुकानों में भी नए नए ऑफर आते रहते हैं, सो हमने भी इसका फ़ायदा उठा लिया है, क्योंकि डिब्बा तो हमारे बहुत काम का है। और ये जो पैकेट है ना, इसमें जो gulab jamun का मिक्सर है उसके बनाने वाले हैं हम लोग gulab jamun. तो ये आधा किलो का gulab jamun है और अभी दीपावली के समय में सभी के घरों में मेहमान ज़्यादा होते हैं, तो इसलिए मैं भी ज़्यादा ही लेकर आई थी। और मैं कप से पूरी क्वांटिटी से बताने वाली हूँ कि किसमें कितना लगने वाला है सामान। तो ये देखिए, मैं अभी कप से नाप रही हूँ, इसके अंदर जो पाउडर है कितना है, तो ये लगभग चार कप पाउडर हो जाएगा ऐसा मुझे अनुमान लग रहा है, लेकिन वाकई में ये चार कप ही पाउडर है। तो देखिए, ये चार कप हमने यहाँ मिक्सर निकाल लिया है gulab jamun का। और उसके बाद में हमें इसमें ऐड करना है दूध। अगर आप चाहे तो वो गरम थोड़ा कुनकुना पानी लेकर भी आप गरम मतलब गूँथ सकते हैं, लेकिन मैं दूध ले रही हूँ। दूध भी हमारा थोड़ा कुनकुना ही है, एकदम ठंडा नहीं है। और बस एक कप दूध लिया है हमने और चार कप हमने लिया है gulab jamun का मिक्सर। क्योंकि कभी-कभी होता है कि जो मावे की वगैरह जो गुजिया गुजिया बोल रही हूँ, gulab jamun जो बनाते हैं, उन्हें पैकेट वाले gulab jamun बनाने का आइडिया नहीं रहता है। तो आज मैं पैकेट वाले gulab jamun आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रही हूँ कि किसमें कितनी क्वांटिटी लगने वाली है। तो ये हमने चार कप इसका पेस्ट लिया था, मतलब पाउडर लिया था gulab jamun का। और क्योंकि एक पैकेट में चार कप ही निकला और ये हमने एक कप दूध लिया था और दूध के साथ में हमने पूरा यहाँ पर मिक्स तैयार कर लिया है इस तरीके से और एकदम सॉफ्ट ही हुआ है क्योंकि ये परफेक्ट नाप है। अगर आप चार कप के साथ में एक कप दूध या फिर पानी के साथ में मिक्स करेंगे तो इसके अलावा आपको एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, मतलब एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं डालना पड़ेगा। तो ये देखिए एक कप दूध के साथ में हमने अच्छे से इसका डो बनाकर तैयार कर लिया है। और हल्का सा अब ये थोड़ा हमें तेल लगा लेना है क्योंकि ये हमारे जो थाली है ना इसमें बहुत ज़्यादा चिपक रहा है, तो हमें इसे हल्का सा हाथ में तेल लगाकर इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है क्योंकि अगर ये क्लीन नहीं रहेगा तो ये देखिए ना अलग ही दिख रहा है, तो ऐसा नहीं दिखना चाहिए, एकदम साफ़ सुथरा रहता है तो कोई भी चीज़ बनाने में और देखने में भी अच्छी दिखती है। हल्का हल्का हमें तेल लेना है, ज़्यादा बिल्कुल भी तेल नहीं लेना है। और इस तरीके से हमें इसको एकदम से सॉफ्ट कर लेना है। और ये देखिए हमारे एकदम से सॉफ्ट हो चुका है। अब हमें इसमें ना दूध की ज़रूरत है और ना ही पानी की ज़रूरत है, बस हमारा ये डो यहाँ बनकर तैयार हो गया है। अब हमें इसे पंद्रह से बीस मिनट तक ढक के रख देना है और उसके बाद में हम तब तक दूसरी प्रोसेस करने वाले हैं क्योंकि हम लोग बनाने वाले हैं gulab jamun. उसके बाद में इस डो पे हमें कॉटन का एक कपड़ा लेना है और इसे गीला कर लेना है। 10 से 15 मिनट के लिए हमें इस तरीके से इसे ढककर रख देना है। जब ढककर रखा जाएगा उसके बाद में हमें दूसरी तब तक प्रोसेस कर लेना है। तो सीधे चलते हम लोग गैस के पास में, तो गैस पे हमें एक रख देना है कढ़ाई या फिर कोई भी बर्तन, और जो हमने कप लिया था उसी कप से पूरा नाप हमें लेना है। तो यहाँ पर हमने चार कप हमारा पाउडर था, मतलब gulab jamun का पाउडर था, उसे जो गूँथ के हमने रखा है, तो चार कप ही हमें इसमें डाल देना है शक्कर, क्योंकि शक्कर की हमें बनाना है चाशनी। और जितना हमारा, जैसे कभी-कभी होता है ना कि मैं तो चार कप क्वांटिटी बता रही हूँ, लेकिन आपके पास में एक कप या फिर दो ही कप है, तो आप उतना ही शक्कर लेना है, हमें ज़्यादा या फिर कम बिल्कुल भी नहीं लेना है, नहीं तो हमारी चाशनी एकदम से ख़राब हो जाएगी। तो हमारी चाशनी ख़राब नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर चाशनी सही तरीके से नहीं बनाए बनेगी तो हमारे gulab jamun पूरे ख़राब हो जाएंगे। इसलिए मैं एकदम परफेक्ट नाप बता रही हूँ। चार कप हमारा जो मिक्सर है तो चार कप ही हमें शक्कर डालना है और उसके बाद में इसमें हमें करना है पानी ऐड। तो पानी ऐड हमें कितना करना है वो भी आप लोग ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि चाशनी परफेक्ट हमारी बनना चाहिए, नहीं तो gulab jamun पूरे हमारे फूट जाते हैं। तो हमने चार कप शक्कर डाली है और पाँच कप हमने इसमें पानी डाला है। जब हमारी चाशनी तैयार होगी तो एक पान मतलब एक कप पानी लगभग इसमें से कम हो जाएगा, इसलिए हमें एक कप पानी एक्स्ट्रा डालना है और चार कप शक्कर और चार कप पानी की चाशनी हमारी यहाँ पर बनकर तैयार होगी। तो ये चाशनी हमने यहाँ बनाकर बनाने के लिए रख दी है और जो हमने यहाँ पर डो को सेट होने के लिए रखा था वो भी सेट हो गया है। अब इसमें और हमें हल्का सा तेल लेना है और उसके बाद में और दो मिनट के लिए हमें अच्छे से इसे सेट कर लेना है, मतलब अच्छे से मिक्स कर लेना है। वैसे तो 10 से 15 मिनट में ये आराम से सेट हो ही जाता है। और ये देखिए, ये हमारा बहुत ही अच्छे तरीके से सेट हो चुका है, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट लग, लग रहा है। अब इसमें हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके बाद में हमें थोड़ा हल्का सा तेल और लेना है हाथ पे लगाने लगाने के लिए और छोटी छोटी हमें इसकी लोई बनाकर तैयार कर लेना है। ज़्यादा बड़ी नहीं करना है, अगर ज़्यादा बड़ी करेंगे तो बहुत बड़ी हो जाती है फूलकर, क्योंकि चाशनी में डालने के बाद में हमारे gulab jamun फूल जाते हैं। तो इसलिए हमें छोटी छोटी ही लोई बनाना है और आधे किलो इसके कम से कम सौ से ऊपर हमारे gulab jamun बनकर तैयार होंगे। बहुत ही आसान तरीका मैंने बताया है कि जो हमारा मिक्सर पाउडर जो आता है पैकेट वाला, उसके gulab jamun किस तरीके से बनाना चाहिए, क्योंकि उसका भी परफेक्ट नाप हमें पता होना चाहिए। कभी-कभी हम लोग मावे वगैरह के घर में ही बना लेते हैं तो हमें पैकेट वाली gulab jamun बनाने का आइडिया नहीं रहता है। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने सारे बनाकर यहाँ पर तैयार कर लिए हैं और बहुत ही लगभग आप गिनेंगे बिना तो भी आपको पता चल जाएगा कि ये सौ से ऊपर ही है, क्योंकि छोटी-छोटी बॉल बनाई है हमने, ज़्यादा बड़ी नहीं बनाई है। और अब हम लोग चलते हैं सीधे गैस के पास में, क्योंकि इतना बनाने के लिए भी हमें काफ़ी समय लग गया। अब पाँच या दस मिनट का वीडियो देखते हैं, लेकिन इसमें पूरा दिन चला जाता है हमारा, इसलिए चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो ये देखिए, हमने जो चाशनी रखी थी गैस के ऊपर, तो यहाँ चाशनी भी बनकर तैयार हो चुकी है और कम आंच पे ही रखी थी ताकि जितने हम लोग gulab jamun बना रहे हैं पूरे gulab jamun बनते तक हमारी चाशनी उबलते रही है कम आंच पे और बहुत ही अच्छे तरीके से चाशनी बनकर यहाँ तैयार हो गई है। अब हमें इसे कर देना है एक तरफ और उसी गैस पे हमें रख देना है कढ़ाई। कढ़ाई में तेल रख देना है और तेल हमें अच्छा गर्म होने देना है। अच्छा गर्म जब हमारा तेल हो जाएगा तब हमें इसकी आंच पूरी एकदम कम कर देना है। कम आंच पे ही हमें gulab jamun को तलना है, क्योंकि gulab jamun को अगर हम लोग तेज़ आंच पे करेंगे तो अंदर से कच्चे रहेंगे और ऊपर से जल जाएंगे। तो ऐसा नहीं करना है, कम आंच पे ही हमें इस तरीके से तलते रहना है। तो हमारा तेल गरम हुआ कि नहीं, बस मैं वही चेक कर रही थी। तो अच्छे से तेल भी गरम हो चुका है और अब हम लोग थोड़ा-थोड़ा करके सारे gulab jamun को यहाँ पर कम आंच पे तल कर तैयार कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दो से तीन मिनट तक में हमारे सारे gulab jamun जो कहिए ना, मतलब एक भाग जो हम लोग डालते हैं, दो से तीन मिनट में बनकर तैयार हो जाते हैं। और बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है, कोई भी आराम से इसे बना सकता है। अगर इस वीडियो को अगर आप पूरा देखेंगे तो बच्चा भी, मतलब जो छोटे जो बेटियाँ जो रहती है ना, वो भी आसान तरीके से बना लेती है। लेकिन स्टार्टिंग में जिन्होंने कभी नहीं बनाया है तो उन्हें बहुत सारा कन्फ्यूजन रहता है। तो वही कन्फ्यूजन दूर करने के लिए मैंने आज एकदम परफेक्ट रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर किया है। तो ये देखिए, मतलब इसे ना अच्छे काले होने देना है, ज़्यादा उस पर लाइट नहीं रहना चाहिए। थोड़ा अच्छा इसका कलर तेज हो जाएगा ना तो हमारे gulab jamun दिखने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से जो हमने दूसरा आ, दूसरे प्रकार के जो बनाए थे ना, थोड़ा लंबे आकार के मिठाई जिस प्रकार से बनती है ना, कभी लंबी तो कभी गोल, उसी प्रकार से हमने दो प्रकार से इसी पाउडर से बनाकर तैयार किए थे, गुला मतलब गोल और थोड़ा सा लंबे आकार के। तो बहुत ही देखने में भी बहुत ही अच्छे लग रहे थे, इसीलिए मैंने सोचा इस तरीके से भी बनाया जाए। Gulab jamun गोल तो हमेशा बनते ही बनते हैं। तो ये देखिए सारे gulab jamun मैंने यहाँ तल कर तैयार कर लिए हैं और एक प्लेट में पूरे निकाल लिए हैं। अब हमारी जो चाशनी है, ये चाशनी अभी ठंडी नहीं हुई है, गर्म ही है, क्योंकि बहुत ज़्यादा उबलती चाशनी भी नहीं चाहिए हमें और बहुत ज़्यादा ठंडी भी नहीं चाहिए, थोड़ी सी गर्म ही चाहिए। अब इस चाशनी में gulab jamun डालने से पहले हमें आधी चाशनी एक अलग डिब्बे में निकाल लेना है, क्योंकि ऊपर से हमें चाशनी को डालना होगा। ऊपर से हमारी चाशनी नहीं रहती है तो फिर ऊपर अंदर से जो ऊपर के जो gulab jamun रहते हैं वो कच्चे रह जाते हैं, मतलब अंदर से चाशनी वहाँ तक नहीं पहुँच पाती है। तो इसीलिए हमें आधी चाशनी निकाल लेना है और सारे gulab jamun को इसमें डाल लेना है। तो ये देखिए हमने सारे gulab jamun इसमें डाल लिए है और अब ऊपर से हमें इसमें डाल देना है चाशनी। वैसे तो एकदम परफेक्ट चाशनी हमारी बनकर तैयार हुई है, कम ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं हुई है, लेकिन फिर भी कभी-कभी होता है कि इसमें कम पड़ जाती है, तो इसलिए आप ऊपर से ज़रूर से ज़रूर चाशनी डालिए। तो ये देखिए हमारी चाशनी डल के यहाँ पर तैयार हो गई है और इसे लगभग एक घंटे के लिए ढककर छोड़ देना है। एक घंटे ढककर छोड़ने के बाद में देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से फूल कर यहाँ पर gulab jamun हो गए हैं हमारे तैयार खाने के लिए। और ये बन गई है हमारे दीपावली के लिए एकदम स्वीट से gulab jamun. तो दोस्तों आज का मेरी रेसिपी कहिए या फिर वीडियो कहिए, आप लोगों को कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Thank you.